मैं आपका दोस्त अभय कुमार एक बार फिर आपके साथ हाजिर हूँ अपने एक नए टॉपिक के साथ। मेरा जितना भी वीडियो था आपने बहुत ही अच्छा उसमें कमेंट दिया और जिन्होंने भी सब्सक्राइब किया थैंक यू. और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि HSE related आपको वीडियो हमेशा इस पे आते रहेंगे जो आपको आपके लिए और आपके कंपनी के लिए हमेशा ही बेनिफिशियल रहेगा। Thank you. आप आज मैं अब अपने नए टॉपिक के पास आता हूँ। जो इस बार का टॉपिक है वो है JSA and HIRA. JSA and HIRA. JSA क्या होता है एंड HIRA क्या होता है, क्योंकि बहुत टाइम इंटरव्यू जब लिया जाता है तो उसमें पूछा जाता है कि what is JSA and what is HIRA, ठीक है। और कभी-कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि what is difference between JSA and HIRA, तो लोग इसमें बहुत सारे कंफ्यूज होते हैं कि ये है क्या चीज़, JSA and HIRA है क्या चीज़। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि both are techniques take for hazard, hazard finding के लिए ये टेक्निक्स हैं, ये हैजार्ड फाइंडिंग के लिए टेक्निक्स हैं। इसके लिए केवल JSA एंड HIRA नहीं होते हैं, आपको हेजाउप होता है, हेम्प होता है, different different type of techniques use किए जाते हैं हैजार्ड को फाइंडिंग करने के लिए। जो हम काम कर रहे हैं, जो हम काम कर रहे हैं उसमें क्या हैजार्ड है, कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं, एक्टिविटी जो कर रहे हैं उसमें क्या हैजार्ड हो सकता है, उसको हैजार्ड को फाइंड करने के लिए जो टेक्निक्स यूज किए जाते हैं वो अलग-अलग कंपनी में अलग-अलग टेक्निक्स यूज किए जाते हैं कि हैजार्ड फाइंडिंग के लिए। तो सबसे पहली बात कि these are techniques for the hazard finding, hazard को फाइंड करने के लिए ये टेक्निक्स हैं, ठीक है। अब इसमें आते हैं कि टेक्निक्स हैं तो अलग-अलग नाम क्यों दिया गया। तो JSA का जैसे कि फुल फॉर्म है जॉब सेफ्टी एनालिसिस, ठीक है, job safety analysis, job safety analysis जो भी हम काम कर रहे हैं उसको हैजार्ड फाइंडिंग करने के लिए जो एक टेक्निक्स यूज किया जाता है उसमें एक होता है JSA. अब JSA क्या है, तो कोई एक पार्टिकुलर एक्टिविटी, कोई एक पार्टिकुलर एक्टिविटी, जैसे कि suppose that for example, for example, example लेता हूं, ठीक है, कि मान लीजिए कोई सिविल वर्क, सिविल वर्क है, सिविल वर्क में एक बिल्डिंग बनाना है हमें, एक ये बिल्डिंग बनाना है, ये रूफ बनाना है, ठीक है, तो इसका अलग-अलग पार्ट है, अंडरग्राउंड है, प्लिंथ लेवल है, अलग-अलग काम है। तो जो एक एक्टिविटी, मान लीजिए अंडरग्राउंड जो हमारा आपको जो फाउंडेशन तैयार करते हैं, एक जब हम फाउंडेशन तैयार करते हैं, ठीक है, ये फाउंडेशन तैयार करते हैं तो एक एक्टिविटी हो गया। या इससे पहले हम क्या करते हैं, एक्सकैवेशन करते हैं। एक्सकैवेशन जब करेंगे तो एक एक्टिविटी हो गया। जब उस पार्टिकुलर एक्टिविटी के लिए, जब उस पार्टिकुलर एक्टिविटी के लिए हम हैजार्ड को फाइंडिंग करेंगे, ठीक है, हैजार्ड्स फाइंडिंग करेंगे तो वो होता है JSA. जब एक पार्टिकुलर एक्टिविटी के लिए अगर हम कोई जो टेक्निक्स जो, जब जो भी हम हैजार्ड फाइंडिंग करते हैं, हैजार्ड फाइंडिंग करने के बाद उसका कंट्रोल मेजर लेते हैं, हैजार्ड फाइंडिंग करने के बाद उसका हम कंट्रोल मेजर लेते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, JSA. उसे हम बोलते हैं JSA, job safety analysis. Job safety, जैसे आप सबसे पहली बात कि आप एक थंब रूल इंप्लीमेंट करें, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन हो, एक्स वाई जेड, कोई भी एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन हो, आप अगर उस क्वेश्चन को 10 बार, एटलीस्ट 10 टाइम, 10 टाइम रिपीट करेंगे, कोई भी क्वेश्चन को अगर 10 बार रिपीट करेंगे, आंसर ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा, आंसर ऑटोमेटिक निकल के आ जाएगा। जैसे कि ये है जैसे जॉब सेफ्टी एनालिसिस, तो इसको आप जैसे ही थोड़ा स्लोली रिपीट करेंगे कि जॉब सेफ्टी एनालिसिस, ठीक है, जॉब सेफ्टी एनालिसिस जैसे करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो जॉब है, जो हम काम करने जा रहे हैं, उसमें क्या हमारा सेफ्टी प्रिकॉशन है, क्या उसमें हैजार्ड है, उसको अगर हम फाइंडिंग करते हैं और हैजार्ड के अकॉर्डिंग हम प्रिकॉशन लेते हैं वो या एक्शन करते हैं, वो होता है JSA. ओके, इसके बाद आता है आपका HIRA. तो HIRA का फुल फॉर्म होता है hazard identification and risk assessment, ठीक है, hazard identification and risk assessment. Okay, that means जैसे कि मैंने पहले आपको एग्जांपल लिया था, एक बिल्डिंग बनाना है, एक बिल्डिंग बनाना है, ठीक है, इस बिल्डिंग में एक शुरू से हम क्या करते हैं, एक्सकैवेशन करते हैं, उसके बाद हम अंडरग्राउंड एक्टिविटी करते हैं, फिर दीवार चलाते हैं, फिर ऊपर का ही करते हैं, फिर आपका, अ, स्लैब करते हैं, फिर रूफ बनाते हैं। ये सारी एक्टिविटी हैं। तो जब हम इंक्लूडिंग एक शुरू से लेकर लास्ट तक जो भी एक्टिविटी है, शुरू से from first, from first to last, from first to last activity का एक ही बार हम हेजार्ड को, हेजार्ड को फाइंडिंग करते हैं और उसका कंट्रोल मेजर लेते हैं। ठीक है, हेजार्ड को फाइंडिंग करते हैं और कंट्रोल मेजर लेते हैं, वो होता है, वो टेक्निक्स होता है HIRA, hazard identification and risk assessment. That means आप सारे step by step, step by step सारे एक्टिविटी का एक ही बार आप निकाल दिए तो उसे बोला जाता है हीरा। ठीक है, ये भी टेक्निक्स है, लेकिन दोनों में एक स्लाइटली डिफरेंट है। ठीक है, दोनों में स्लाइटली डिफरेंट है। जब भी आपसे इंटरव्यू लिया जाए या पूछा जाए कि what is different between JSA and HIRA, उस समय आपको बोलना है कि sir JSA is quality method. ठीक है, ये क्वालिटी मेथड है, क्यों कि आपको ऑन द एक्चुअल बेसिस आप वहां पे देख रहे हो, पार्टिकुलर वन एक्टिविटी का देख रहे हो, इसलिए वो आपको क्वालिटी कुछ भी चीज छूटने का चांस उसमें रहेगा नहीं, एक्चुअल बेस पे आपको पता रहेगा। तो इसीलिए JSA is quality method. जैसे क्या है, क्वालिटी मेथड है, वो आपको कहीं भी कुछ चीज छूटने का डर नहीं रहता है। ठीक है, लेकिन हीरा क्या है, HIRA is quantity, quantity methods. ठीक है, हीरा क्वांटिटी मेथड है, क्वालिटी मेथड नहीं है, क्योंकि उसमें सारे activity, all activity, all activity उसमें कवर किए जाते हैं from first to last activity, तो वन बाय वन स्टेप से उसमें कवर किया जाते हैं। तो वो क्या है, क्वांटिटी है, मतलब पूरा आ जाएगा, इंडिविजुअली एक स्टेप, एक स्टेप की बात नहीं हो रही है, पूरा एक्टिविटी का आ रहा है, इसीलिए उसे हम क्वांट, उस एक्टिविटी, ऑल एक्टिविटी को इंक्लूड करते हैं, उसीलिए हम बोलते हैं उसको क्वांटिटी मेथड। ठीक है, तो इस ये बेसिक अगर आप भी कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि sir what is difference between JSA and HIRA, तो आपको बोलना है कि JSA is quantity, sorry, JSA is quality method and HIRA is quantity method. Hope मेरे द्वारा दिया गया नॉलेज आपको पसंद आए। अगर आपको मेरा जो भी वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, और आपको जो टॉपिक लगता है कि इस टॉपिक पे और बनाना है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you very much.